Good day to all of you. आज आप पिछली क्लास का रिवीजन करेंगे। क्या आप बता सकते हैं पिछली क्लास में आपने क्या क्या सीखा था? पिछली क्लास में आपने व्यू मेन्यू के ऑप्शन जैसे कि normal, page break preview, toolbar, column and row header, side bar और भी ऑप्शन के बारे में सीखा था और उनको हाइड और शो करना भी सीखा था। क्या आप बता सकते हैं नॉर्मल और पेज ब्रेक preview में क्या अंतर होता है? नॉर्मल व्यू में आप अपनी पूरी शीट को देख सकते हैं और पेज ब्रेक preview में आपने जहां तक टाइप किया है सिर्फ आपको वहीं तक शीट दिखाई देगी और आपको पूरी शीट दिखाई नहीं देगी। क्या आप बता सकते हैं कॉलम एंड रो हेडर का उपयोग क्यों करते हैं? कॉलम एंड रो हेडर की मदद से आप अपने कॉलम और रो के बारे में जान सकते हैं, जिससे आपको उस सेल का एड्रेस पता लग जाएगा कि कहां पर आपने अपने कर्सर को रखा है। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें, बताए जा रहे एक नए तरीके से फाइल को ओपन करना सीखें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं कि डेस्कटॉप पर बने शॉर्टकट आइकन के द्वारा स्प्रेडशीट की फाइल को कैसे ओपन करते हैं। सबसे पहले आपको ओपन ऑफ़िस आइकन को ढूंढना है, अपने पॉइंटर को वहां पे लेके जाना है और उस पर दो बार जल्दी जल्दी से लेफ्ट बटन दबा देंगे। जैसे ही उस पर दो बार लेफ्ट बटन दबाएंगे एक बॉक्स आ जाएगा, इसे क्विक स्टार्ट विंडो बोलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शंस उपलब्ध हैं। इसमें से आपको स्प्रेडशीट ऑप्शन को ढूंढना है। फिर अपने पॉइंटर को स्प्रेडशीट ऑप्शन पे लेके जाना है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हम अपने पॉइंटर को स्प्रेडशीट पे लेके गए और फिर उस पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे हमारी स्प्रेडशीट की फाइल ओपन हो जाएगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं स्प्रेडशीट की फाइल ओपन हो गया। इस प्रकार से आप डेस्कटॉप पर शॉर्टकट आइकन के द्वारा स्प्रेडशीट की फाइल को ओपन कर सकते हैं।
आइए जानते हैं कि आज की क्लास में आप क्या सीखेंगे। सबसे पहले आप एक टेबल बनाएंगे और उस टेबल में आप sum, एवरेज, मैक्सिमम, मिनिमम फ़ॉर्मुलाओं का अभ्यास करेंगे। फिर आप व्यू मेन्यू के कुछ ऑप्शन का रिवीजन करेंगे, जैसे कि page break preview, normal, toolbar, value highlighting, column and row header. अब आप सामने दिए गए चित्र की तरह एक टेबल बनाएं अथवा खुद से कोई टेबल बनाएं। क्या आप सभी ने टेबल को बना लिया है? अगर नहीं तो जल्दी से टाइप करें। अब आप सभी सम करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो दिखाए जा रहे वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से सम फॉर्मूला का उपयोग करना सीखें। सबसे पहले जहाँ पे हमें सम फॉर्मूला का उपयोग करना है, जैसे कि आप देख सकते हैं वीडियो में जहाँ पे टोटल लिखा हुआ है, हमने कर्सर को वहाँ पे लेके वहाँ पे हमने क्लिक किया। और सबसे पहले जैसे कि आप जानते हैं, कोई भी फॉर्मूला उपयोग करने से पहले हम इक्वल टू लिखते हैं, इसीलिए हमने सबसे पहले इक्वल टू लिखा। उसके बाद हमें सम फॉर्मूला लिखना है, तो हमने यहाँ पे S U M sum type किया। अब हमें जिस नंबर का टोटल निकालना है, अब हम उन नंबर्स को सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने उन तीनों नंबर्स को सेलेक्ट किया और फिर जाके ब्रैकेट को क्लोज करके एंटर कर दिया। एंटर बटन दबाते ही उन सब का टोटल वैल्यू निकाल के यहाँ पे दिखा देगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। फिर से टोटल निकालने के लिए इक्वल टू लिखें। इस बार हम दूसरे तरीके से टोटल निकाल रहे हैं, सम कर रहे हैं। दूसरे तरीके से सम करने के लिए इस बार हम सिंबल का उपयोग करेंगे। सबसे पहले हमने इक्वल टू लिखा, फिर जिस नंबर का टोटल करना है उस नंबर को सेलेक्ट किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे बी थ्री यानी कि जो ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सिक्स है उसको सेलेक्ट किया, फिर प्लस का सिंबल लगाया, फिर सी थ्री जो ट्वेंटी फोर है उसको सेलेक्ट किया, फिर प्लस का निशान लगाया, फिर लास्ट में डी थ्री जो ट्वेंटी सिक्स है उसको सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद एंटर बटन दबा देंगे। जैसे एंटर बटन दबाएंगे इन तीनों का टोटल करके यहाँ पे दिखा देगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। अगर आप बाकी सभी का टोटल निकालना चाहते हैं तो आपको सिर्फ यहाँ से ड्रैग करना है। पहले उस सेल को सेलेक्ट करें, वहाँ पे एक ब्लैक कलर का बटन आएगा, कर्सर को वहाँ नीचे रखें और ड्रैग कर दें। जैसे ही ड्रैग करेंगे उन सब का टोटल यहाँ पे आपको दिखा देगा। तो इस प्रकार से आप सम फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं।
अब आप एवरेज फॉर्मूला का अभ्यास करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए वीडियो देख के सीखते हैं एवरेज फार्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। एवरेज फार्मूला का उपयोग करने के लिए सबसे पहले जहां पे आपको ये फार्मूला लगाना है उस सेल पे क्लिक करें, वहां पे एवरेज लिखें। जैसे कि आप देख सकते हैं वीडियो में हमें एफ कॉलम में एवरेज का फॉर्मूला लिखना है, इसलिए हमने एफ वहां पे एवरेज लिखा। उसके नीचे हमने इक्वल टू का निशान लगाया, क्योंकि आप सभी जानते हैं कोई भी फॉर्मूला का अगर हम उपयोग करते हैं सबसे पहले इक्वल टू का सिंबल हम लगाते हैं। फिर उसके बाद एवरेज फॉर्मूला का नाम लिखा और उसके बाद हमने ब्रैकेट को स्टार्ट किया। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, ब्रैकेट को स्टार्ट करने के बाद जिस नंबर का हमें एवरेज निकालना है उस नंबर को हम सेलेक्ट करेंगे, उन सभी नंबरों को सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, अभी हम जो नॉर्मल बेसिक तरीका है उसके द्वारा हम एवरेज को निकाल रहे हैं। सबसे पहले जो टोटल नंबर किया गया है उस नंबर को हमने सेलेक्ट किया। जैसे कि आप देख सकते हैं चौहत्तर टोटल है तीन नंबरों का, उसको हम तीन से डिवाइड कर देंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। फिर हमने डिवाइड का सिंबल लगाया और उसको फिर तीन से डिवाइड कर दिया, ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर बटन प्रेस कर दिया। जैसे ही हमने एंटर बटन प्रेस किया, जो यहाँ पे टोटल था उसका एवरेज निकाल के दिखा दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसी प्रकार से अब नेक्स्ट सेल में फिर से मैं एवरेज को निकालेंगे, उसके लिए इक्वल टू एवरेज लिखा, ब्रैकेट को स्टार्ट किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब हम दूसरे तरीके से एवरेज को निकालेंगे। ब्रैकेट को स्टार्ट करने के बाद हमने इस तीनों नंबर को सिलेक्ट कर लिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने इस तीनों नंबर को यहाँ पे सेलेक्ट किया, फिर ब्रैकेट को क्लोज किया, फिर जाकर एंटर बटन को हमने प्रेस कर दिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इन तीनों का एवरेज वैल्यू है वो निकाल के यहाँ पे दिखा दिया, जो रिजल्ट है वो यहाँ पे आ गया। अब इसको हमने कर्सर को यहाँ पे रखा और नीचे ड्रैग कर लिया। ड्रैग करने के बाद जो बाकी सभी के वैल्यू थे उन सभी वैल्यू का एवरेज वैल्यू निकाल के दिखा दिया। तो इस प्रकार से आप दोनों तरीके से एवरेज वैल्यू निकाल सकते हैं।
अब आप अपनी सीट पे मैक्सिमम फॉर्मूला का उपयोग करके दिखाएं। हर एक रो की मैक्सिमम वैल्यू निकाल के दिखाएं।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं मैक्सिमम फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, मैक्सिमम फॉर्मूले की मदद से आप दिए गए वैल्यू में से सबसे बड़ी संख्या को निकाल सकते हैं। मैक्सिमम फॉर्मूला लिखने के मैक्सिमम फॉर्मूला उपयोग करने के लिए जहां पर आप उपयोग करना चाहते हैं, सबसे पहले उस कॉलम में मैक्सिमम लिखें। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने यहाँ पे मैक्सिमम लिखा। अब उसके नीचे उसके नीचे हम मैक्सिमम फॉर्मूला लगाएंगे। मैक्सिमम फॉर्मूला लगाने के लिए सबसे पहले आपको इक्वल टू का निशान लगाना है, इक्वल टू का सिंबल टाइप करना है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर मैक्स लिखना है, M A X max type करेंगे, ब्रैकेट को स्टार्ट करेंगे, फिर नंबर्स को हम सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने यहाँ पे तीन नंबर को सेलेक्ट किया। अब इस तीन नंबर में से जो नंबर सबसे बड़ी नंबर है, इन तीनों में से जो सबसे बड़ी संख्या है वो यहाँ पे आपको दिखा देगा। हमने ब्रैकेट क्लोज किया और फिर एंटर बटन प्रेस किया। जैसे ही हमने एंटर बटन प्रेस किया, यहाँ पे पच्चीस आ गया। पच्चीस इन तीनों में से बड़ी संख्या है, इसीलिए मैक्सिमम वैल्यू पच्चीस आ गया। इसी प्रकार से आप दूसरे सेल में उसके नीचे फिर से मैक्सिमम फॉर्मूला लगाएं। अगर आप मैक्सिमम फॉर्मूला नहीं लगाना चाहते हैं तो सिर्फ उसको क्लिक करें और वहाँ नीचे एक बटन दिया हुआ है उस पर कर्सर रख के ड्रैग कर लें। जैसे ही ड्रैग करेंगे तो वो ऑटोमेटिक सभी सेल का वो ऑटोमेटिक सभी का आंसर निकाल देगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। इस प्रकार से आप मैक्सिमम फॉर्मूला का उपयोग करना सीख सकते हैं।
अब आप अपनी सीट में मिनिमम फॉर्मूला का उपयोग करके दिखाएं और हर एक रो की मिनिमम वैल्यू को निकाल के दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए वीडियो को देख के सीखते हैं मिनिमम फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। सबसे पहले जिस जिस सेल में आपको मिनिमम फॉर्मूला लिखना है वहां पे मिनिमम लिखें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे मिनिमम लिखा, उसके नीचे अब हम इस फॉर्मूला को लगाना है। सबसे पहले इक्वल टू को हम टाइप करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे इक्वल टू को लिखा, फिर हम जो इसका फॉर्मूला है एम I N मिन यहाँ पे लिखा। एम I N लिखने के बाद ब्रैकेट को स्टार्ट किया, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। ब्रैकेट स्टार्ट करने के बाद हम तीनों नंबर को सेलेक्ट कर लेंगे, क्योंकि हम तीनों नंबर में से मिनिमम नंबर निकालना है।
तो आप देख सकते हैं जो तीनों इन तीनों में से जो मिनिमम नंबर है, जो सबसे कम संख्या है, वो यहाँ पे आ गया। हमने पहले तीनों नंबर को सेलेक्ट किया और फिर ब्रैकेट को क्लोज किया। क्लोज करने के बाद एंटर बटन प्रेस किया। जैसे ही हमने एंटर बटन प्रेस किया, यहाँ पे चौबीस आंसर आ गया। चौबीस आंसर इसीलिए आया क्योंकि इन तीनों में से चौबीस मिनिमम वैल्यू है। इसी प्रकार से आप बाकी सभी का निकालना चाहते हैं तो उस सेल को पहले सेलेक्ट करें, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं वहाँ पे एक बटन बना हुआ है। फिर अपने कर्सर को वहाँ पर रखें और नीचे ड्रैग कर लें। ऑटोमेटिक ये सभी संख्या में से जो मिनिमम वैल्यू है उसको यहाँ पे निकाल देगा, जो आंसर है वो यहाँ पे आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप मिनिमम फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं।
अब आप सभी अपनी सीट पर पेज ब्रेक preview का उपयोग करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए अब हम पेज ब्रेक preview करना सीखें। सबसे पहले अपने पॉइंटर को व्यू मेन्यू पे लेके जाएं, वहाँ पे क्लिक करें, एक बॉक्स आ जाएगा। फिर अपने पॉइंटर को पेज ब्रेक preview पे लेके जाएं, वहाँ पे क्लिक कर दें। जैसे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं जो आपका डेटा था, जो हमारी सीट थी, वो पेज ब्रेक preview में आ जाएगा। हमने जितना डेटा लिखा था सिर्फ उतना ही डेटा यहाँ पे शो करेगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, और बाकी सब हाइड हो जाएगा। तो ये अब पेज ब्रेक preview में आ गया। तो इस प्रकार से आप पेज ब्रेक preview का उपयोग कर सकते हैं।
अब आप सभी टूलबार को हाइड करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि टूलबार को कैसे हाइड करते हैं। सबसे पहले अपने पॉइंटर को व्यू मेन्यू पे लेके जाएं, वहां पे क्लिक करें, एक बॉक्स आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर अपने पॉइंटर को टूलबार पे ऑप्शन पे लेके जाएं, वहां पे एक फिर से बॉक्स आ जाएगा। अब फाइंड पे क्लिक कर दें। जैसे ही फाइंड पे क्लिक करेंगे जो फाइंड का ऑप्शन है वो यहाँ से हाइड हो जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर से अपने पॉइंटर को व्यू मेन्यू पे लेके जाएं, वहां पे क्लिक कर दें, टूलबार ऑप्शन को सेलेक्ट करें, अब formatting पे क्लिक कर दें। जो formatting टूलबार का ऑप्शन था वो आपकी सीट से हाइड हो जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर से व्यू मेन्यू पे क्लिक करें, टूलबार पे क्लिक करें और स्टैंडर्ड पे क्लिक कर दें। जैसे ही स्टैंडर्ड पे क्लिक करेंगे जो स्टैंडर्ड टूलबार है वो हाइड हो जाएगा। फिर से अपने पॉइंटर को व्यू मेन्यू पे लेके जाएं, वहां पे क्लिक करें, एक बॉक्स आएगा, फिर टूलबार पे क्लिक करें, सबसे आखिर में यहाँ पर आप देख सकते हैं फॉर्मूला बार है, वहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे ही फॉर्मूला बार पे आप क्लिक करेंगे, जो फॉर्मूला बार का ऑप्शन था वो यहाँ से हाइड हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप इन टूल्स को आप हाइड कर सकते हैं।
अब आप कॉलम एंड रो हेडर हटाकर दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए वीडियो देख के सीखते हैं हेडर एंड रो को कैसे रिमूव करते हैं। सबसे पहले जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, ये अभी पेज ब्रेक preview में दिखाया गया है। अभी हम यहाँ पे रो और हेडर को हटाने के लिए सबसे पहले व्यू मेन्यू पे क्लिक करेंगे, एक बॉक्स आ जाएगा जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर अपने पॉइंटर को कॉलम एंड रो हेडर पे ले जाना है और वहाँ पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं जो यहाँ पे रो और हेडर था ऊपर वो यहाँ से हट गया। यहाँ से आप देख सकते हैं कॉलम और रो यहाँ से हट गया। सिर्फ हमने जो डेटा टाइप किया था सिर्फ वही यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार से आप रो एंड कॉलम हेडर को हटा सकते हैं।
अब आप सभी टूलबार को शो करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए वीडियो की मदद से उन सभी टूल को वापस लाना सीखें जिसे हमने हाइड किया था। सबसे पहले अपने पॉइंटर को व्यू मेन्यू पे लेके आए, वहाँ पे क्लिक करें, एक बॉक्स आएगा। फिर अपने पॉइंटर को टूल बार ऑप्शन पे लेके जाएं, एक फिर से बॉक्स आ जाएगा। उसके बाद formatting पे क्लिक कर दें। जैसे ही आप formatting पे क्लिक करेंगे formatting टूल बार का ऑप्शन आ जाएगा। फिर व्यू पे क्लिक करें, अपने पॉइंटर को टूल बार ऑप्शन पे लेके जाएं, फिर यहाँ पे स्टैंडर्ड को ढूंढें और स्टैंडर्ड पे क्लिक कर दें। तो आप देख सकते हैं अभी स्टैंडर्ड टूल बार नहीं आया है, लेकिन जैसे ही हम इसको थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे जो formatting टूल बार है, जो आपका जो स्टैंडर्ड टूल बार है वो आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर अपने पॉइंटर को फिर अपने पॉइंटर को व्यू मेन्यू पे लेके जाएं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे व्यू मेन्यू पे क्लिक किया। व्यू मेन्यू पे क्लिक करने के बाद अपने पॉइंटर को टूल बार पे लेके गए, फिर फार्मूला बार पे क्लिक कर दिया। जैसे ही हमने फार्मूला बार पे क्लिक किया, जो फार्मूला बार का ऑप्शन था वो यहाँ पे वापस आ गया। तो इस प्रकार से हम उन सभी ऑप्शंस को वापस ला सकते हैं, उनको फिर से हम शो कर सकते हैं।
अब आप कॉलम एंड रो हेडर को शो करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए वीडियो की मदद से रो और हेडर को शो करना सीखें। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं यहाँ पे अभी रो और कॉलम दिखाई नहीं दे रहा है। उसके लिए सबसे पहले अपने पॉइंटर को व्यू मेन्यू पे लेके जाएं, वहाँ पे क्लिक करें, एक बॉक्स आ जाएगा। फिर अपने पॉइंटर को कॉलम एंड रो हेडर पे क्लिक करें। जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं रो और कॉलम वापस आ गया, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है।
अब आप सभी अपनी सीट के साइज को एक सौ बीस परसेंट करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए वीडियो की मदद से जूम ऑप्शन का उपयोग करना सीखें। सबसे पहले अपने पॉइंटर को व्यू मेन्यू पे लेके आए, वहाँ पे क्लिक कर दें, एक बॉक्स आएगा। फिर अपने पॉइंटर को जूम लिखे ऑप्शन पे लेके जाएं और क्लिक कर दें। जैसे ही क्लिक करेंगे एक बॉक्स आ जाएगा, डायलॉग बॉक्स आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है कुछ, यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिया हुआ है। यहाँ पे हमने वेरिएबल पे क्लिक किया। वेरिएबल से आप जो पेज का साइज है उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पे दो बटन दिया हुआ है, आप उसे साइज को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, या फिर डायरेक्ट आप उसे वहाँ पे लिख के जितना आपको परसेंटेज चाहिए वहाँ पे उतने परसेंटेज को लिखें, जो आपका पेज है वो उतना ही आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है। तो इस प्रकार से आप जूम का उपयोग कर सकते हैं।
आइए अब वीडियो को देखकर नॉर्मल और पेज ब्रेक preview के बारे में सीखें।
आइए अब पेज ब्रेक preview से हम नॉर्मल व्यू में आना सीखें। सबसे पहले अपने पॉइंटर को व्यू मेन्यू पे लेके जाएं, वहां पे क्लिक करें, एक बॉक्स आ जाएगा। फिर अपने पॉइंटर को नॉर्मल पे लेके जाएं और क्लिक कर दें। जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे, जो आपका सीट था वो पहले पेज ब्रेक preview में था, अब ये नॉर्मल व्यू में आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप नॉर्मल व्यू में कर सकते हैं।
क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है, आप सभी अपनी फाइल को क्लोज करें, फिर अपने कंप्यूटर को प्रॉपरली शट डाउन करें। आज की क्लास में आपने व्यू मेन्यू के कुछ ऑप्शन जैसे कि normal, page break preview, toolbar, column and row header और जूम के ऑप्शन का प्रैक्टिस किया और उसके बाद सम, एवरेज, मैक्सिमम, मिनिमम फ़ॉर्मुलाओं का अभ्यास किया।